नमस्कार दोस्तों, आईसीए के ऐप पर आपका स्वागत है और मॉडर्न हिस्ट्री का हस्ताक्षर में आनंद सिंह आपका स्वागत करता हूं आईसीए पर। दोस्तों आज मॉडर्न हिस्ट्री का जो है सबसे पहला टॉपिक हम डिस्कस करेंगे और मॉडर्न हिस्ट्री के सबसे पहले टॉपिक का नाम है arrival of Europeans into India, यानी भारत में यूरोपियों का आगमन। तो पहले टॉपिक को जल्दी से हम क्या करते हैं, ये समझने वाले हैं कि इस टॉपिक में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। भारत में यूरोपियों के आगमन के संदर्भ में हम सबसे पहले ये देखेंगे कि भारत के यूरोप में, यूरोपीय पावर्स के भारत में आने के कारण क्या-क्या रहे, ठीक है। इसके बाद यूरोपीय शक्तियों का जो है आपके आने का क्रम क्या-क्या रहा। जैसे आपको मालूम है कि पहले कौन-कौन आए, पहले पुर्तगाल आए, फिर डच आए, फिर इंग्लिश आए, फिर डैनिश आए, फिर फ्रेंच आए। तो इस प्रकार से जो है क्रम देखेंगे और फिर इसके बाद जो है हम उनके विषय में विस्तार से समझेंगे कि जो उनके बीच में, उनके मध्य में जो आपसी संघर्ष हुआ, हमें उसकी डिटेल पढ़नी होगी। और इसके बाद हम क्या देखेंगे कि इस पूरे के उनके आपसी संघर्ष के बाद आपको एक सत्ता जो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के तौर पर पहचानी जाती है, वो सत्ता सबसे ऊपर निकलती दिखाई पड़ेगी, ठीक है कि नहीं। तो इतनी सारी चीजों का जो है हम आपके डिस्कशन करने वाले हैं आज के टॉपिक। और आज के टॉपिक का नाम क्या है, अराइवल ऑफ यूरोपियंस, यूरोपियों का आगमन, ठीक है। देखिए, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मैं आपको थोड़ा सा वर्ल्ड मैप के थ्रू बताना चाहता हूं कि यूरोपियंस का भारत में आने का कारण क्या रहा। जैसे वर्ल्ड मैप में अगर मैं जाऊंगा तो ये आपके पुर्तगाल का क्षेत्र है, ये यूरोप का मैप मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए, ठीक है, तो इसमें आपके यूरेशिया शामिल है इस नक्शे में। ये यूरोप का क्षेत्र है और ये एशिया का क्षेत्र है और यहीं पर जो है आपके अफ्रीका दिखाई पड़ेगा।
ये देखिए, ठीक है। तो इस वर्ल्ड मैप पे आपको मैं पहले तो ये बताने वाला हूं कि यूरोपियों का भारत में आने का कारण क्या था और यूरोपियों का भारत में आने से पहले व्यापार किस तरह से चलता था, क्योंकि यूरोपियों का भारत में आने का कारण रहा है व्यापार। तो पहले मैं आपको बता दूं कि पूर्व की स्थिति क्या हुआ करती थी। पूर्व की स्थिति में अगर हम व्यापार मार्ग की बात करें, पूर्व की स्थिति में यदि हम बात करें व्यापार मार्ग की, तो आपके यहां पर जो है ये पूरा का पूरा इंडोनेशिया का क्षेत्र था, तो ये आपके मलक्का दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। ये आपके अरब सागर का क्षेत्र दिखाई पड़ रहा है, अरब सागर, ठीक है। यहां पर आपके जो है बाब अल मंडेब या लाल सागर का क्षेत्र दिखाई पड़ेगा और ये स्थान आपको हॉर्मुज जल संधि दिखाई पड़ेगी, ठीक है। तो यहां पर आप क्या देखेंगे कि आपके एशिया से यूरोप का व्यापार तीन रास्तों के थ्रू होता था। कितने रास्तों के थ्रू होता था? तीन रास्तों के थ्रू होता था। और वो तीन रास्ते देखिए मैं आपको बता देता हूं कौन-कौन से थे। उन जब तीन रास्तों की हम चर्चा करेंगे तो वो तीन रास्ते जो आपको दिखाई पड़ेंगे, ध्यान से देखिए। एक रास्ता आपके मलक्का से होता हुआ आपके कोचीन जाएगा और कोचीन से जाकर ये आपके हॉर्मुज जल संधि होते हुए आपके अरब व्यापारियों के लिए इस मार्ग का निर्माण देखेंगे आप, ठीक है। ट्रेड रूट का दूसरा रास्ता जो आपको दिखाई पड़ेगा वो ध्यान से देखिए, इसी मलक्का से होते हुए वो पहले पूर्वी तट, फिर कोचीन तट और फिर इसके बाद लाल सागर पार करते हुए ये आपके रास्ता खुल जाएगा भूमध्य सागर में। और भूमध्य सागर में देखिए ये रास्ता चला जाता है इटली। कहां चला जाता है? इटली। और इटली में ये ट्रेड रूट नंबर दो है, ठीक है। ये आपके ब्लैक कलर का है, ये ट्रेड रूट नंबर वन है। और एक तीसरा रास्ता आपको दिखाई पड़ता है जो कि आपके तिब्बत के उत्तर से चला जाता है, जो कि अरब होते हुए आपके कुस्तुनतुनिया होते हुए यूरोप की तरफ या जेनिस में, वेनिस में जाया करता था। तो ये था आपके ट्रेड रूट नंबर तीन। ये कौन सा था? ये था ट्रेड रूट नंबर तीन, ठीक है। ये मैं आपको चौदहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के बीच के आपके तीन ट्रेड रूट्स बता रहा हूं, ठीक है। इन्हीं ट्रेड रूट में से एक ट्रेड रूट हुआ करता था जो कि आपके, जिसकी ब्रांच आपके कहां, तिब्बत के क्षेत्र में, हिमालय के क्षेत्र में चली जाती थी और इसी को आप वर्तमान समय में सिल्क रूट बोलते हैं। आज पाकिस्तान और इकोनॉमी, पाकिस्तान और आपके चाइना के बीच में जो सीपीईसी है, चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वो आपके इसी सिल्क रूट वाले पैटर्न को फॉलो करता हुआ एक रास्ता है जो कि आपके कराची के ग्वादर बंदरगाह तक आपको जाता दिखाई पड़ता है। तो यहां पर आपको तीन ट्रेड रूट्स दिखाई दे रहा है। मैं आपको बताऊं कि एशिया का व्यापार यूरोप से आपके इसी तरह से चलता था, ठीक है कि नहीं। अगर आप देखोगे तो जैसे पूरे के पूरे एशिया पर, अगर आप देखोगे कि एशिया के व्यापार पर किसका नियंत्रण हुआ करता था, तो एशिया के व्यापार पर नियंत्रण स्थापित करके रखे थे अरब के लोग, और यूरोप के लोग जो है कि पूरे के पूरे यूरोपियन व्यापार पर किसका नियंत्रण हुआ करता था, तो उस पर जो है आपके नियंत्रण था इटली का। और वेनिस जो है आपके पूरे के पूरे यूरोप का सबसे बड़ा मार्केट, सबसे बड़ा बाजार हुआ करता था, ठीक है कि नहीं। बट चौदह सौ तिरपन की बात है, चौदह सौ तिरपन में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आपके इस भौगोलिक क्षेत्र में आपको दिखाई पड़ेगा। और चौदह सौ तिरपन में जो सबसे बड़ा परिवर्तन वो ये था कि चौदह सौ तिरेपन में, चौदह सौ तिरपन में तुर्कों का अधिकार कुस्तुनतुनिया में आ जाता है। कहां पर? कुस्तुनतुनिया पर किसका अधिकार आ जाता है? तुर्कों का अधिकार आ जाता है। ध्यान से देखिए, और कुस्तुनतुनिया पर ये आपके कॉन्स्टेंटाइन पोल है, ध्यान से देखिए, ये आपके जो इलाका है यहीं पर आपके कौन सा साम्राज्य आ जाता है, यहीं पर आपके बाजेंटाइन साम्राज्य को जो है आपके रिप्लेस करके ऑटोमन साम्राज्य आ जाता है। कौन साम्राज्य आ जाता है? ऑटोमन साम्राज्य आ जाता है। ध्यान से देखिए, तो यहां पर स्थापना हो जाती है आपके ऑटोमन साम्राज्य की। चलिए, तो आपके टर्की में कुस्तुनतुनिया को जो है सेंटर करके यहां पर एक साम्राज्य की स्थापना हो जाती है ऑटोमन एम्पायर की। और जब ऑटोमन एम्पायर का हम विस्तार देखेंगे तो ऑटोमन एम्पायर का विस्तार आपको धीरे धीरे कैसे दिखाई पड़ेगा कि इस पूरे के पूरे ऑटोमन एम्पायर का विस्तार आपको इस पूरे के पूरे क्षेत्र में दिखाई पड़ेगा कि भैया यहां से पूरे के पूरे भूमध्य सागर में रोदोस वगैरह को फतेह करते हुए, इजिप्ट वगैरह को जीतते हुए क्या करता है कि ये पूरे विशाल इलाके पर जो है आपके इस पूरे के पूरे विशाल इलाके पे देखिए आपके उस्मानिया सल्तनत का जो है हुकूमत आपको चलता दिखाई पड़ता है। तो जब उस्मानिया सल्तनत की हुकूमत आपको दिखाई पड़ रही चलती हुई, तो आप क्या देखेंगे कि इस तरह से आपके यूरोपियों का कनेक्शन आपके एशिया से कटता हुआ दिखाई दे रहा होगा। यूरोपियों का कनेक्शन आपको एशिया से कटते हुए ऐसे दिखाई दे रहा है कि भाई चाहे चाहे सिल्क रूट की बात कर लें, चाहे होर्मुज से जो अरेबियंस व्यापार कर रहे थे उसकी बात कर लें, या लाल सागर को पार करते हुए भूमध्य सागर में आने वाले जहाज हैं जिसकी जिसके पर आपके इटली और बाकी यूरोपियंस का कंट्रोल था उसकी बात कर लें, तो ये सारे के सारे क्षेत्र किसके कंट्रोल में आ गए? ऑटोमन एम्पायर के क्षेत्र में आ गए। ठीक है, और जब ऑटोमन साम्राज्य का कब्जा हो जाएगा तो ऑटोमन साम्राज्य जो है इस्लामिक एथेंटिसिटी का था, ऑटोमन साम्राज्य आपके इस्लामिक पहचान का था।
और यूरोपियंस आपके क्रिश्चियनिटी पहचान के थे। तो इन हालातों में इन दोनों के बीच में आपके धार्मिक और राजनीतिक दोनों ही विवाद थे। तो ऐसे में ऑटोमन एम्पायर के लोग क्या करेंगे, या तो व्यापार पर कर बहुत महंगा कर देंगे या तो ऐसा होगा कि व्यापार ही बंद कर देंगे। यानी यूरोप के लिए अब एक बड़ी चुनौती यह आ चुकी थी कि पूर्व से यानी एशिया से संबंध कैसे स्थापित किए जाएं, क्योंकि जो पुराने मार्ग हैं उन पर आपके कुस्तुनतुनिया यानी कॉन्स्टेंटाइनोपल पर ऑटोमन एम्पायर का कब्जा आ चुका है और अब नए मार्गों की आवश्यकता हमें पड़ने लगी। क्यों? क्योंकि पुराने मार्गों से या तो व्यापार बंद हो चुका था या बहुत महंगा हो चुका था। अब हमें आवश्यकता थी कि नए मार्गों की खोज की जाए। और मजेदार बात यह है कि चौदह सौ तिरपन यानी पंद्रहवीं शताब्दी का यह समय यूरोप में पुनर्जागरण का काल था। इस समय तक लगातार धर्म सुधार हो रहे थे। जब धर्म सुधार होंगे तो लोगों के विचार आचार बढ़िया होंगे, लोगों के, के जो आपके विचार हैं वो थोड़े से खुलेंगे। इस समय पूरे के पूरे यूरोप में आपके वैज्ञानिक और सामाजिक परिवर्तन बड़ी तीव्रता से चल रहे थे। जहाज रानी यानी आपके शिप मेकिंग टेक्नोलॉजी में बड़े मार्वेलस चेंजेस आ रहे थे और बेहतर से बेहतरीन जहाज, ज्यादा से ज्यादा क्षमता करने वाले जहाज जो है तेजी से बनाए जा रहे थे। और इन जहाजों पर लदकर आपके नए नए नवे जो है आपके खोजकर्ता नई नई जगहों की खोज करना प्रारंभ कर चुके थे। उसी की बानगी थी चौदह सौ बानवे में जब आपके कोलंबस ने अमेरिका खोज डाला, जिसे न्यू वर्ल्ड या नई दुनिया कहा। यानी यूरोप में यह समय ही चल रहा था कि जब हमें आपके ऑटोमन साम्राज्य से मिली चुनौती को टैकल करने के लिए हमें अपने थोड़े से साहस यानी करेज की आवश्यकता थी और यूरोपियंस यहां पर वो साहस तैयार करने के लिए, वो साहस करने के लिए तैयार हो चुके। ठीक है कि नहीं? तो यहां पर आपको क्या दिखाई पड़ेगा कि जो यूरोप में आपके पुनर्जागरण और आपके धार्मिक आंदोलन थे, उन्होंने जनता को, उन्होंने विज्ञान को, उन्होंने आपके जहाजरानी वाले उद्योग को इतना ज्यादा विकसित किया कि ये जो समय की मांग थी इसमें आपके ऑटोमन साम्राज्य की परिस्थिति ने और भी अधिक मदद की, है कि नहीं? तो यहां पर आपको क्या दिखाई पड़ेगा कि सभी के सभी यूरोपियंस अब लगातार क्या करेंगे, कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी इस स्थिति से बाहर निकला जाए। और इस स्थिति से बाहर निकलने के लिए क्या करेंगे, आपके बाकायदा जो है तेजी से कई नेविगेटिंग आपके जो है सेलर्स को भेजना शुरू करेंगे, कई आपके जहाज पर कई नई जगहों की खोज करने वाले लोगों को ये भेजना शुरू करेंगे। यहां पर फिलहाल इस मामले में सफलता मिलती है आपके एक व्यक्ति को, और वो व्यक्ति था आपके पुर्तगाल का रहने वाला। कहां का? पुर्तगाल का। पुर्तगाल का जो शासक था वो इतना खोज करते अभियानों में इतना ज्यादा पॉपुलर था कि उसका नाम ही हेनरी द नेविगेटर रखा गया।
उसका नाम ही क्या रख दिया गया? Henry the navigator. और हेनरी द नेविगेटर ने एक आदमी को तैयार किया और उस आदमी का नाम था वास्को डिगामा। क्या नाम था? Vasco da Gama. देखिए वास्को डिगामा तो बहुत पुरानी बात है। वास्को डिगामा से पहले ही आपके चौदह सौ सत्तासी में आपके बार्थोलोम्यू डियाज, कौन थे? आपके बार्थोलोम्यू डियाज जो है वो आपके एक रास्ते की खोज कर चुके थे जो कि होके गुजरता था यहां से, जो कि होके गुजरता था इस जगह से। देखिए ध्यान से देखिए, जब अफ्रीका का आप नक्शा देखेंगे तो आपको दो जगह दिखाई पड़ेंगी। ये देखिए, ठीक है, ये जो आपको जगह दिखाई पड़ती है बिल्कुल दक्षिण वाली, ये जो दक्षिण वाली जगह है ये आपके कहलाती है अगुलहास, जो कि अफ्रीका का सबसे दक्षिणी पॉइंट है। और जो ये रास्ता आपको दिखाई पड़ रहा है, ये जो जगह आपको दिखाई पड़ रही है, इसी को कहते हैं केप ऑफ गुड होप, या इसी को कहते हैं आशा अंतरीप। क्या कहते हैं? आशा अंतरीप, ठीक है। इस आशा अंतरीप की खोज जो है आपके चौदह सौ सत्तासी में कौन कर रहा है? बार्थोलोम्यू डियाज। कौन कर रहा है? बार्थोलोम्यू डियाज क्या है आपके चौदह सौ सत्तासी में आपके किसकी खोज कर रहा है? इस आशा अंतरीप रास्ते की खोज कर रहा है। और बाद में जब आपके चौदह सौ अंठानवे में वास्को डिगामा चल के आते हैं तो वास्को डिगामा इसी आपके आशा अंतरीप वाले रास्ते से चल के आते हैं। तो यहां पर एक आदमी को तैयार किया जाता है और उस आदमी का नाम आपके क्या दिखाई पड़ रहा है? उस आदमी का नाम है आपके वास्को डी गामा। क्या नाम है? Vasco da Gama. अब वास्को डी गामा पुर्तगाल से देखिए आएगा आपके भूमध्य सागर के करीब से, अटलांटिक के तट से होता हुआ आपके इस तरह से चलता हुआ ये देखिए आशा अंतरीप के रास्ते पर आया। और फिर यही गुजराती व्यापारी आपको एक दिखाई पड़ेगा। उस गुजराती व्यापारी का नाम था अब्दुल मनीद। और अब्दुल मनीद के जब जहाज देखेगा वास्को डिगामा तो उसको दिखाई पड़ेगा कि ये तो बड़े लैविश जहाज हैं, व्यापारी भी काफी लैविश लग रहा है। तो उसने पूछा कि आप किस दुनिया के हैं? तो उसने बताया कि मैं आपके हिंदुस्तान का हूँ। तो फिर वास्को डिगामा ने इच्छा जताई कि चलिए भाई हिंदुस्तान देखा जाए। तो फिर ऐसे में क्या करेगा कि बाकायदा जो है यहाँ पे आपको मेडागास्कर दिखाई पड़ेगा। तो आपके मोजाम्बिक चैनल को पार करता हुआ जो है आपके कुछ इस तरह से अरब सागर की तरफ से होता हुआ यहाँ पहुंचता है कालीकट। कहाँ पहुंचता है? कालीकट। तो यही वो रास्ता था जिसको पालन करते हुए, जिस रास्ते को आपके फॉलो करते हुए आपके वास्को डिगामा कब पहुंचता है भारत? वास्को डिगामा जो है आपके भारत पहुंचता है सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को। वास्को डिगामा भारत कब पहुंचा? देखिए ध्यान से, वास्को डी गामा कहां पहुंचता है? भारत पहुंचता है। अब भारत में इसका वेलकम करने के लिए कौन-कौन लोग हैं? भारत में इसका वेलकम करने के लिए बहुत सारे लोग हैं। जैसे यहां पर आपके जिस जगह पर वो पहुंचा है, ध्यान से देखिए, जिस जगह पर ये वास्को डी गामा पहुंचा है उस बंदरगाह का नाम है कप कडाबू। कौन सा बंदरगाह है ये? ये है आपके कप कडाबू बंदरगाह, ठीक है। और ये कप कडाबू बंदरगाह आपके कालीकट में था। तो वास्को डी गामा कहां पहुंचता है? कालीकट में। कौन से बंदरगाह पे पहुंचता है? कप कडाबू बंदरगाह पे। और इस कालीकट बंदरगाह का या कालीकट जगह का जो शासक था वो था जमोरिन। कौन था शासक? कौन था? जमोरिन। तो जब आपके वास्को डी गामा महोदय पहुंचते हैं आपके कहां पर? कप कडाबू बंदरगाह पर, जो कि कालीकट में स्थित था। और यहां पर जब आप क्या देखेंगे कि जमोरिन महोदय जो है आपके इस नए यूरोपीय व्यापारी का जब वेलकम करते हैं तो ये बात आपके अरब के व्यापारियों को बहुत ज्यादा पसंद नहीं आ रही होती। बात समझ रहे हैं आप? ये चीज आपके अरब के व्यापारियों को बहुत ज्यादा पसंद नहीं आ रही होती, लेकिन स्टिल आपके जमोरिन साहब क्या करेंगे? इसका वेलकम करेंगे। वास्को डी गामा काफी हैरान था कि भाई ऐसी भी दुनिया है जहां पर लोग इतनी समृद्धशाली परिस्थिति में रह रहे हैं, ठीक है कि नहीं। चौदह सौ अट्ठानवे का ये वो समय है जब विजयनगर का साम्राज्य अपनी प्रसिद्धि पर था, अपने चरम पर भी था। तो उस एक चीज का प्रभाव भी जो है आपके भारत के इस दक्षिणी क्षेत्र में दिखाई पड़ रही थी, है कि नहीं। तो यहां पर आपके जब वास्को डी गामा भारत पहुंचते हैं तो बकायदा वो, वो जितना भी खर्च करके आए हैं, मैं आपको बताऊं कि वो जितना भी जो कुछ भी खर्च करके आए थे, जब वास्को डी गामा भारत वा-, भारत से वापस लौटता है तो टोटल जितना वो एक्सपेंस इसमें लगाया था, टोटल जितना खर्चा उसने इसमें लगाया था, वापस जब यहां से मसाले लेकर जाता है और बेचता है जाकर, तो प्रॉपर तरीके से आपको क्या दिखाई पड़ेगा कि उसको टोटल और टोटल साठ गुना मुनाफा होता है। कितना होता है? साठ गुना मुनाफा होता है। और यहां पर आपके वास्को डी गामा की यात्रा से दो फायदे हुए कि एक नया व्यापारिक मार्ग मिला जो कि चौथा व्यापारिक मार्ग बनेगा। तो भारत जाने वाला एक नया व्यापारिक मार्ग आपके वास्को डी गामा की इस यात्रा से अश्योर होता है। दूसरा, एक पुर्तगाली जो कंपनी है, वो एक जो पुर्तगाली क्या कहते हैं आपके, अ, शासन के लोग हैं, वो भी भारत पहुंचते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि भारत का इसके पहले जो है किसी आपके, अ, व्यक्ति से व्यापार नहीं होता था, समझ रहे हैं। इसके पहले भी आपके, अ, बहुत सारे लोग थे जो कि भारत से व्यापार करते थे, परंतु वो अरब के रास्ते से होते हुए आपके कहाँ पे बाकायदा अफगानिस्तान पार करते हुए, इंडस नदी पार करते हुए भारत से व्यापार करते थे, ठीक है कि नहीं। लेकिन ये पहली बार था कि समंदर के रास्ते आपके अरेबियन सी की तरफ से कोई चलता हुआ आया हो और वो यूरोपियन पावर हो। तो ये बात आप समझ लीजिए। वास्को डी गामा की अगर मैं बात करूं ध्यान से देखिए इस आदमी को, वास्को डी गामा जिसका नाम है। वास्को डी गामा वैसे देखिए कहां से चल के आया है, पुर्तगाल से चल के आया है, बट इसकी खुद की जो एथनिसिटी थी, या कह सकता हूं कि इसकी खुद का जो मूल नागरिकता थी वो इटली की ही थी। और इटली इस समय आपके यूरोपियन बिजनेस का, यूरोपियन आपके कह सकता हूं कि ट्रेड का, व्यापार का हब हुआ करता था। लेकिन पुर्तगाल के इस वास्को डी गामा की इस खोज से सारा सिनेरियो बदल गया। वास्को डी गामा की इस खोज से सारा सिनेरियो ऐसे बदल जाएगा कि ध्यान से देखिए, पहले यूरोपीय व्यापार का जो सेंटर आपके इटली का वेनिस शहर हुआ करता था। मैं मान लेता हूं कि यहां पर आपके एक शहर है और इस शहर का नाम क्या है, वेनिस। तो यूरोपीय व्यापार का जो पहले सेंटर आपको वेनिस दिखाई पड़ रहा था, अब वो बदल जाता है और यूरोपीय व्यापार का एक नया पॉइंट आ जाता है और वो बन जाता है लिस्बन। क्या बन जाता है? लिस्बन। क्या कारण था मैं आपको बता रहा हूं। लिस्बन बन जाता है आपके नया व्यापारिक केंद्र। क्यों? क्योंकि इसके बाद किसी ने भी आपके ऑटोमन एम्पायर या अरबियन से रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट करना बंद कर दिया और आप क्या देखेंगे कि यहां पर पूरा का पूरा जो यूरोपियन आपके ट्रेड रूट है वो आपके इसी केप ऑफ गुड होप से होते हुए भारत जाने वाले रास्ते को फिर जो है फॉलो करने लगा। तो वास्को डी गामा ने यूरोप को एक नया मार्ग देकर भारत के लिए क्या किया, इस पर तो हम नहीं जा सकते क्योंकि जो किया वो हमें बहुत तगड़ा और बड़ा महंगा पड़ा। लेकिन यूरोप के लिए भारत से व्यापार करना और आपके साउथ ईस्ट एशिया से जो है व्यापार करना और उस व्यापार के लिए एक नए मार्ग की खोजना यूरोपियंस के लिए बड़ी क्रांतिकारी बात रही। ठीक है कि नहीं? तो इस तरह से आपको ये बात कहानी समझ में आती है कि इस प्रकार से जो है यूरोपियंस ने भारत में आने का प्रयास क्यों किया। उनको मसाला चाहिए था और ये मसाला कोई आपके विमल पान विलास, रजनीगंधा है ना, ऐसा नहीं था कि मुंह पे रजनीगंधा कदमों में दुनिया। ये मसाला था आपके बकायदा स्पाइसेस। यूरोप में वैसे भी आप क्या देखते थे कि आ, आपके सर्दी के मौसम में केवल दो ही मसाले रह जाते थे, नमक रह जाता था और काली मिर्च रह जाती थी, बाकी वैरायटी ज्यादा वहां मिलती नहीं थी। काली मिर्च यूरोपियंस को बहुत ज्यादा पसंद थी। काली मिर्च जब भारत से जाया करती थी तो मतलब मुंह मांगे दामों पर लोग काली मिर्च खाने के लिए तैयार रहा करते थे, है कि नहीं? तो इस प्रकार से आपने क्या देखा कि वास्को डी गामा ने एक नए मार्ग की खोज करके बाकी यूरोपियन मार्ग पावर्स को भी इन्फ्लुएंस किया कि वो भी भारत की तरफ जो है आपके व्यापार जो है बढ़ाना शुरू करें। और इसी वजह से मैंने आपको क्या बताया कि जो व्यापारिक केंद्र कभी वेनिस हुआ करता था वो क्या हो जाता है आपके, वो हो जाता है आपके पुर्तगाल का राजधानी लिस्बन। तो कुल मिला के अभी तक आपने ये समझा कि यूरोपियन पावर्स जो है वो आपको भारत आती दिखाई क्यों पड़ रही है, कि नहीं, कि क्यों सारे सारी यूरोपियन पावर्स जो है आपको भारत आती दिखाई पड़ रही। अब यहां पर यूरोपियन पावर्स के आने का अगर हम क्रम देखते हैं तो वहां पर है यूरोपियन पावर्स के आने का क्रम आपको कुछ देखिए, बोर्ड में जगह तो वैसा नहीं बची है, बट यहाँ यहाँ देख लीजिए। सबसे पहले आपको कौन सी यूरोपियन पावर आती दिखाई पड़ रही है? पुर्तगाली। फिर इसके बाद आपको हॉलैंड यानी डच के लोग दिखाई पड़ेंगे। फिर इसके बाद जो है आपको इंग्लिश लोग दिखाई पड़ेंगे। इसके बाद डैनिश आते हैं। कौन लोग आते हैं? डैनिश आते हैं। बट डैनिशेस का यानी आपके जो आपके डैनिश व्यापारी हैं, इनका व्यापार बहुत लंबे समय तक भारत में नहीं चलता है, तो ये अपना व्यापार जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को ही हैंड ओवर करते हैं और बहुत जल्दी से क्या करते हैं, भारत से निकल लेते हैं। तो इस वजह से उनको हम बहुत ज्यादा नहीं पढ़ेंगे, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि उसके बाद जो अगली पावरफुल यूरोपियन पावर्स आपको दिखाई पड़ेगी आती हुई, तो आपको कौन दिखाई पड़ेगी? वो दिखाई पड़ेगी आपको फ्रांसीसी। तो यूरोपियंस का भारत में आने का जो क्रम है वो आपको कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा, पुर्तगाली, डच, इंग्लिश और फ्रांस। ठीक है, तो यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर हम पूरे के पूरे यूरोपियंस का आने का आगमन तो क्रम देख ही चुके हैं। यहां पर एक एक यूरोपियन पावर ने क्या क्या यहां पर किस किस प्रकार के संघर्ष किए हैं और इन संघर्षों में किस तरह से जो है आपके इंग्लैंड फिर सबसे शक्तिशाली यूरोपीय पावर के रूप में भारत में ना केवल उभरा, उसने भारत पर अपना उपनिवेश भी स्थापित किया, भारत को राजनीतिक तौर पर गुलाम भी किया। वो क्या कहानी थी उसी को जो है हम धीरे धीरे आगे डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पर यूरोपियों के आगमन का कारण आपको पता चल गया है, यूरोपीय के आगमन का क्रम भी पता चल गया है, और जब यूरोपीय के आगमन का क्रम भी पता चल गया है तो अब बारी है आपसी संघर्ष समझने की। बट उस आपसी संघर्ष को समझने से पहले एक एक यूरोपियन पावर का यहाँ पर कैसे आना हुआ है, क्या क्या हुआ है, वो सारी की सारी बातें हम यहाँ पर समझेंगे। ठीक है कि नहीं? तो चलिए अगली स्लाइड में जो है हम सबसे ज्यादा सबसे पहली बात किसकी करते हैं, पुर्तगाली व्यापारिक शक्ति का, कि पुर्तगालियों ने क्या क्या किस किस प्रकार से डेवलपमेंट किया है कि नहीं। चलिए, पुर्तगाली भारत में सबसे पहले आए थे 1498 में और भारत से सबसे बाद में गए 1961 में, जब गोवा और दमन दीव छुड़ाया गया पुर्तगालियों से। यानी भारत में सबसे पहले आने वाली शक्ति कौन थी? पुर्तगाली। और भारत में सबसे बाद में जाने वाली शक्ति कौन थी? यही पुर्तगाली। ठीक है कि नहीं? तो यहां पर पुर्तगालियों में आप क्या देखेंगे, सिंपल सी बात है, 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे को कौन भारत आता दिखाई पड़ेगा? वास्को डी गामा भारत आया। कौन आया? वास्को डी गामा आया। अब वो कौन से बंदरगाह पर आया, कौन शासक था, ये पिछली स्लाइड में मैं आपको बता चुका हूं, तो वो यहां पर नहीं बताने वाला हूं। ठीक है कि नहीं? इसके बाद आप क्या देखेंगे, 1500 में। हाँ, वास्को डी गामा के बारे में एक बात मैं आपको और बता सकता हूं कि वास्को डी गामा जो है वो भारत जो है आपके एक बार नहीं आता है, वास्को डी गामा भारत तीन बार आता है। और वास्को डी गामा की भारत की जो है आपके तीन यात्राएं जो है वो जरूर मैं आपको बता दूंगा कि कब कब की है। और वो तीन यात्राएं उसने देखी, सबसे पहली यात्रा आपको मालूम है कि सबसे पहली यात्रा उसने चौदह सौ अट्ठानवे में की है, दूसरी यात्रा उसने पंद्रह सौ दो में की है भारत में, और तीसरी यात्रा वास्को डी गामा ने भारत में की पंद्रह सौ चौबीस में। ठीक, तो वास्को डी गामा ने भारत में कितनी यात्राएं की थी? तीन यात्राएं की थी, चौदह सौ अट्ठानवे, पंद्रह सौ दो और पंद्रह सौ चौबीस। इस बात को याद रखिएगा, दो लगभग लगभग सबको याद रहती है, तीसरी शायद नहीं मालूम होगी। तो यहाँ पर वास्को डी गामा जो है आपके तीन यात्राएं करता आपको दिखाई पड़ेगा, ठीक है कि नहीं। अब जब आगे बढ़ते हैं तो पंद्रह सौ में, सन पंद्रह सौ में क्या है, एक और पेट, जो है पेड्रो अल्वरेज कैब्रल जो है, कौन है? पेड्रो अल्वरेज कैब्रल जो है वो आपको कालीकट जो है आता दिखाई पड़ेगा, पेड्रो अल्वरेज कैब्रल। ये एक पुर्तगाली आपके जो है क्या कहते हैं जहाजी था, ये भी आपके भारत आता दिखाई पड़ेगा। ये भी कालीकट में ही उतरेगा और कालीकट में उतरने से पहले ही इसने जो है राजा को बकायदा पटाने वटाने का प्लान कर लिया था। रास्ते में क्या किया इसने, कुछ अरबी जहाज लूटे, अरबी जहाजों को पकड़ा और फिर जब ये कालीकट में जमोरिन महोदय के पास पहुंचेगा तो क्या करेगा, जमोरिन महोदय को अरबी जहाज गिफ्ट कर देगा। तो यहां पर आप क्या देखेंगे कि पेट्रो अल्वरेज कैब्रल आया और उसने क्या किया, अरबी जहाज तोहफे में दिए। अरबी जहाज क्या किए, जमोरिन को तोहफे में दिए। ठीक है कि नहीं। अभी भी यहां पर जो है ये लोग आ रहे हैं, बट कोई व्यापारिक उद्देश्य है या कोई आपके आ, किसी प्रकार का वाणिज्यिक उद्देश्य है, ये बात अभी तक क्लियर नहीं हो रही है। पंद्रह सौ दो में आपके वास्को डी गामा भारत दोबारा आता है, बाकायदा जमोरिन से बातचीत करता है और भी अपना विस्तार करेगा। लेकिन पुर्तगालियों का अगर हम बात करते हैं कि पुर्तगालियों ने भारत में कब सबसे पहली फैक्ट्री या भारत, पुर्तगालियों ने भारत में कब व्यापारिक कामकाज शुरू किए, तो उसकी शुरुआत के लिए जो है आपको मैं दो डेट्स बताऊंगा। दो ईयर्स हैं, पंद्रह सौ तीन और दूसरी महत्वपूर्ण डेट है, याद रखिएगा, भूलिएगा बिल्कुल नहीं। देखिए किसी भी यूरोपियन पावर का आपको ये बिल्कुल याद रखना है कि सबसे पहली कंपनी कहां पर स्थापित की और आ, किस तट पर स्थापित की, पूर्वी तट पे या पश्चिमी तट, ठीक है कि नहीं। तो यहां पर आपके पंद्रह सौ तीन में ये कहां पर आपको दिखाई पड़ेंगे, कोच्चि में।
1503 में कोच्चि में इन्होंने क्या की, पहली फैक्ट्री स्थापित की। किसने? पुर्तगालियों ने। और ये फैक्ट्री ना होकर बेसिकली गोडाउन हुआ करता था। पहली फैक्ट्री स्थापित की। ये बेसिकली फैक्ट्री ना होकर क्या हुआ करता था? गोडाउन हुआ करता था। इसके बाद क्या करेंगे, 1505 में कन्नौर में, है ना, 1505 में क्या करेंगे, कन्नूर में दूसरी फैक्ट्री स्थापित की। कन्नूर में उन्होंने क्या किया, दूसरी फैक्ट्री स्थापित की। ठीक है, इसके बाद आप क्या देखेंगे कि फिर जब यूरोपियंस लगातार आपके पुर्तगाली लगातार आना शुरू कर देते हैं तो इसके बाद जो है आपके पहला पुर्तगाली भारत आ जाएगा और इस प्रकार से आपको कौन आता दिखाई पड़ेगा, अल्मीडा आता दिखाई पड़ेगा। और अल्मीडा क्या था आपका, जो पहला पुर्तगाली गवर्नर था वो उसको भी भारत आते हम देखेंगे, है ना। अल्मीडा जो है, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, वो आपको भारत आते दिखाई पड़ेगा। अब यहां से जो है आपके शुरुआत हो जाती है किसकी, यहां से शुरुआत हो जाती है आपके पुर्तगाली गवर्नर की। तो आपको अल्मीडा जो है पहला पुर्तगाली गवर्नर दिखाई पड़ रहा है। अल्मीडा कैसा दिखाई पड़ रहा है, पहला पुर्तगाली गवर्नर दिखाई पड़ रहा है। और यहां पर आपके पुर्तगाली गवर्नर की अगर मैं एक सीरीज बनाऊं तो देखिए यहां पर सबसे पहला आपको दिखाई पड़ेगा। या चलिए धीरे धीरे जब मैं आपको डिस्कस करने वाला हूं तो पहले मतलब लिस्ट बना के क्या फायदा, ठीक है। तो यहां से आपको क्या दिखाई पड़ेगा कि पुर्तगालियों का आगमन का क्रम हो चुका है। और अल्मीडा के बारे में जब हम बात करेंगे तो अल्मीडा और आपके क्या कहते हैं, अल्मीडा के बारे में जो अगर मैं मुझे बातचीत करनी पड़े तो मैं आपको बताऊंगा कि अल्मीडा काफी अटैकिंग अप्रोच के साथ भारत आता है। अल्मीडा क्यों अटैकिंग अप्रोच के साथ भारत आ रहा है उसको बताने के लिए जो है सीधा सीधा मैं पुर्तगाली गवर्नर का नोट बनाना शुरू करेगा। तो यहां पर देखिए कौन दिखाई पड़ रहा है आपको, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। इसका कार्यकाल 1505 से 1509 रहता है। कार्यकाल से कब से कब तक रहता है, 1505 से 1509 रहता है। और अल्मीडा के बारे में आप जरा शानदार बात समझिए। अल्मीडा बिल्कुल शुरू से क्लियर था कि उसे करना क्या। उसने व्यापार से ज्यादा व्यापारिक मार्ग पर डोमिनेंस क्रिएट करने के लिए प्रयास किए। यानी फ्रांसिस्को डी अल्मीडा जब आपके पुर्तगाल से चल के आ रहा है तो उसको यही लक्ष्य दिया गया था कि जो हॉर्मुज से आपके मलक्का तक का जो व्यापार होता है या लाल सागर से आपके जो ये मलक्का तक का व्यापार होता है, इसमें जो अरब सागर का क्षेत्र है उस पर आप इतनी स्ट्रांग कमांड हासिल कीजिए कि कोई भी यूरोपियन पावर आपसे बिना परमिशन के या आपकी मर्जी के बगैर वहां पर फड़फड़ा भी ना पाए।
तो एक इतना स्ट्रांग प्लान लेकर आता है आपके अल्मीडा, और इसके लिए वो क्या क्या करता है ये आप देखिए, ठीक है। पहली बात तो आपके बारे में, इसके बारे में जो बातें हैं वो जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आप इसके बारे में क्या लिखेंगे, ये पहला पुर्तगाली गवर्नर था। क्या लिखेंगे, ये आपके पहला पुर्तगाली गवर्नर था। दूसरी बात इसके बारे में क्या लिखेंगे आप, कि जो आपके कोच्चि और कन्नूर है, कोच्चि एवं कन्नूर, चूंकि इसको इतना स्ट्रांग एक्शन लेना है इसलिए क्या करेगा, इनको वो क्या करा देगा, इन दोनों ही आपके फैक्ट्रियों को क्या करा देगा, ये दुर्गीकृत करा देगा, फोर्टिफाइड करा देगा, ताकि इन पर अगर ये किसी पर डोमिनेट करे तो इन पर कोई आंच ना आ सके। तो ये क्या करता है, आपके कोच्चि कन्नूर जिसको आपके प्राप्त होता है 1503 1505 में, उसको ये फोर्टिफाइड करा देगा। और इसके बाद ये लॉन्च करता है अपनी ब्लू वाटर पॉलिसी। इसके बाद ये लॉन्च क्या करता है अपने, ये लॉन्च करता है ब्लू वाटर पॉलिसी, या जिसको कहा जाता था कार्टास डी अल्मेडा। क्या कहा जाता था, कार्टास डी अल्मेडा। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट हो जाता है कि आपके आ, नीले पानी की नीति या ब्लू वाटर पॉलिसी चलाने वाला कौन पुर्तगाली गवर्नर था, तो वो था फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, जो कि पहला पुर्तगाली गवर्नर बन के आ रहा है, ठीक है। अब यहां पर आपके सबसे मजेदार बात यह है कि ये था क्या चीज, ये ब्लू वाटर पॉलिसी क्या थी। अरब सागर में इन्होंने इतनी स्ट्रांग मोनोपोली स्थापित की थी कि कोई भी अरबी या भारतीय जहाज, बात समझिएगा कि कोई भी भारतीय या अरबी जहाज जो था वो आपके क्या दिखाई पड़ेगा कि इस पूरे के पूरे क्षेत्र से किसी भी प्रकार से जो है कोई आपके व्यापार करने से पहले इनसे अनुमति लेगा। और इन चलने वाले जहाजों में भी आपको जो है क्या होगा कि क्या लेकर जाना है क्या लेकर नहीं जाना है, इन्होंने पुर्तगालियों ने इतना स्ट्रांग कंट्रोल स्टैब्लिश कर रखा था। आप ये बात समझ है कि नहीं, इन्होंने आपके यहां तक स्ट्रांग कंट्रोल स्टैब्लिश कर रखा था कि भारतीय जो है गोला बारूद वगैरह ये सब लेकर नहीं जा सकते थे, समझ रहे हैं, क्यों किसी भी प्रकार से आपके हथियार या गोला बारूद आपके जहाजों में लेकर नहीं जा सकते थे। पुर्तगालियों ने इतना strong command and control establish कर लिया था। अब यहां पर एक दूसरी चीज और दिखाई पड़ रही है, कार्टास डी अल्मेडा। तो पुर्तगाली करते क्या थे कि एक तो ये है कि बिना पैसा दिए बिना परमिशन के आप अरब सागर में चल नहीं सकते। दूसरा ये कि अगर आपको सुरक्षा चाहिए तो सुरक्षा किससे चाहिए, हम ही से चाहिए, क्योंकि अगर नहीं दोगे पैसा हमको या नहीं टैक्स दोगे तो हम ही तुम्हारा जहाज लूट लेंगे। तो यहाँ पर सुरक्षा के नाम पर जो है पुर्तगाली मोटा माल कमा रहे थे। इसके अलावा करते क्या थे, जिस व्यापारी जहाज को सुरक्षा चाहिए तो वो पूरे के पूरे व्यापारी जहाज मिलकर करते क्या थे, कारवां तय करते थे। भाई सिंपल सी बात है, कारवां करेंगे तो सबको परीच थोड़ा सस्ता पड़ेगा और इधर पुर्तगालियों को भी पैसा बल्क मिल जाएगा कई जहाज होने की वजह से।
तो यहाँ पर करते क्या थे व्यापारी लोग, कई जहाज एक साथ मिलकर कारवां तैयार करते थे और पुर्तगालियों को जब ये टैक्स पे, टैक्स पे किया करते थे तो फ्रांसिस्को डी अल्मेडा करता क्या था, अपने दो तीन जहाज लेकर जो है अपने सिपाहियों को, कमांडर्स को भेजा करता था। तो एक दो जहाज काफिले के आगे चलते थे, एक दो जहाज काफिले के पीछे चलते थे। इसके भी दो पर्सपेक्टिव थे। एक तो ये कि फ्रांस जो पुर्तगालियों को पैसा मिल रहा है आपके सुरक्षा करने का, तो वो सुरक्षा आपके जो है ये लोग कर सकें, पैसा बना सकें। और दूसरी खास बात ये भी है कि ये लोग आपके ये कंट्रोल स्टैब्लिश कर सकें कि देखिए वो जो व्यक्ति जा रहा है व्यापार करने, वो एटलीस्ट सिर्फ हमारा ही सुने, कहीं ऐसा ना हो कि हमारी गैर हाजिरी में कोई दूसरा व्यापारिक जो है उद्देश्य यहाँ पर निकाल ले वो, ठीक है कि नहीं। तो आपके फ्रांसिस्को डी अल्मीडा के बारे में आपको इतनी बातें निकल के आती हैं। हाँ, अब हालांकि आपको मैं एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं, ध्यान से देखिए, इस नक्शे में देखिए, जब फ्रांसिस्को डी अल्मेडा आपके क्या करेगा, इस पूरे के पूरे अरेबियन व्यापार पर कंट्रोल स्टैब्लिश कर लेगा, तो इससे तीन पावर्स को बहुत दिक्कत होगी। इजिप्ट की पावर होगी, ठीक है, दूसरी पावर आपके मिस्र की, इसके बाद अरब की आपके पावर दिखाई पड़ेगी, है कि नहीं। दूसरी पावर कौन सी दिखाई पड़ेगी, आपके अरब की दिखाई पड़ेगी। और तीसरी पावर आपके दिखाई पड़ेगी गुजरात की। क्यों? क्योंकि देखिए इनका भी व्यापार इसी रूट से जा रहा है, इजिप्ट का व्यापार भी इसी रूट से हो रहा है, और अरब का व्यापार भी आपके कहाँ इसी रूट से होता आपके दिखाई पड़ेगा। तो इसमें आपके मिस्र, टर्की और गुजरात, कितनी, मिस्र, टर्की और गुजरात जो है, ये तीन पावर्स क्या करती हैं आपके बाकायदा अटैक करती हैं किसके ऊपर, इन पुर्तगालियों के ऊपर। किसके ऊपर, इन पुर्तगालियों के ऊपर। तो 1508 में, कब, 1508 में एक तरफ था अल्मीडा और दूसरी तरफ थे इसके खिलाफ तीन सेनाएं, है ना। और तीन सेनाएं कौन कौन सी थी देख लीजिए, गुजरात, मिस्र और टर्की। ये तीन सेनाओं ने क्या किया, अपना ज्वाइंट वेंचर किया, किसके खिलाफ, आपके फ्रांसिस्को डी अल्मेडा के खिलाफ। और यहां पर 1508 में क्या हो जाएगा, अल्मीडा हार जाएगा। अल्मीडा क्या करेगा, हार जाएगा, एवं इसका एक पुत्र भी मारा जाता है। फ्रांसिस्को डी अल्मीडा का क्या होगा, आपके पुत्र भी मारा जाएगा, ठीक है। तो ये एक चीज आपको यहां पर देखने को मिल रही है, क्लियर। लेकिन अल्मीडा काफी मजबूत अप्रोच का था। अगले साल फिर से क्या करेगा, इन्हीं तीनों ब्रांचेस के खिलाफ क्या करेगा, एक वॉर डिक्लेयर करेगा। और 1509 में इसने क्या किया, कौन सी तीन सेनाएं? गुजरात, मिस्र एवं तुर्की, इन तीनों की जो आपके संयुक्त सेना है, इन तीनों के जो है आपको क्या दिखाई पड़ रही है, जो संयुक्त सेना है, ठीक है, इसको ये फाइनली क्या करता है, पराजित कर देता है। इसको क्या कर देता है, पराजित कर देता है। तो बहुत सारे चैलेंजेस आपके फ्रांसिस्को डी अल्मीडा को आपके पहले गवर्नर के रूप में देखने को मिलते हैं, ठीक है कि नहीं। अब यहां पर जो है आपके हम अगला गवर्नर देखते हैं अल्फांसो डी अल्बुकर्क। कौन देखते हैं? अल्फांसो डी अल्बुकर्क, जिसका शासनकाल आपके 1509 से 1515 रहता है, यानी ठीक आपके किसके, अल्मीडा के बाद का कार्यकाल है। अल्फांसो डी अल्बुकर्क, और इसका कार्यकाल कब से कब तक रहता है? 1509 से 1515 तक। देखिए भारत में पुर्तगाली अभी जो शासन कर रहे हैं वो कोच्चि को सेंटर बना के कर रहे हैं, ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। अगर नहीं याद आ रही है तो ये समझ लीजिए कि पुर्तगाली अभी भारत में अपना सारा सारा व्यापार किसको सेंटर बना के कर रहे हैं, कोच्चि को। बाद में अपना सेंटर चेंज करते हैं, बाद में अपना जो है सेंटर पुर्तगाल, पुर्तगाली जो है वो गोवा कर लेंगे। कब कर लेंगे? गोवा कर लेंगे। बट आपको ये समझिए कि अल्बुकर्क के जो एक्शंस हैं, जल्दी से ये सुन लेते हैं कि अल्बुकर्क के एक्शंस क्या क्या थे। अल्बुकर्क ने पुर्तगालियों को भारत में वास्तविक रूप से संस्थापित किया, मजबूती से जो है आपके वहां पर स्टेब्लिश किया। अगर कभी सवाल आ जाए कि who was the real founder of Portuguese power in India, तो आप जो है अल्मीडा का नाम ना लेकर किसका नाम लेंगे? अल्बुकर्क का नाम लेंगे। किसका नाम लेंगे? अल्बुकर्क का नाम लेंगे। यानी भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है? आपके अल्बुकर्क को कहा जाता है, ठीक है। अब अल्बुकर्क ने ऐसा क्या क्या किया कि भाई इसको ये बोला जाता है कि नहीं रियल फाउंडर तो यही है। दरअसल इसने नेचुरलाइजेशन किया, देशीकरण किया पुर्तगाली लोगों का। बहुत सारे इसके एक्शंस ऐसे थे जो कि आपको दिखाई पड़ेंगे कि ये जो है सीधा सीधा पॉलिटिकल माइंडसेट लेकर आया है। जैसे आपके यहाँ पर क्या दिखाई पड़ेगा आपको कि इसने आपके पुर्तगालियों के जो केंद्र थे, पुर्तगालियों के जो व्यापारिक केंद्र थे, उनमें से कोचीन को जो है उठा के इसने क्या बनाया, सबसे पहले अपना मुख्यालय बना लिया। कोचीन को मुख्यालय बनाने के बाद ये क्या करता है, आपके पुर्तगाली सेना में भारतीयों की क्या करता है, ये भर्ती करना शुरू करता है। पुर्तगाली सेना में क्या करता है, ये भारतीय सैनिकों की भर्ती करना शुरू करता है, ठीक है कि नहीं। दूसरा, भारत में अपनी जड़ें मजबूत करने के लिए क्या करेगा, ये भारतीय स्त्रियों से विवाह की बात भी कहेगा। ये काम करो, जितना पॉसिबल हो सके आप जो है हिंदुस्तानी लड़कियों से विवाह कीजिए और उनसे संतानें बनाइए और यहीं पर स्थापित हो जाइए, ताकि यहाँ के लोकल लोगों का भी सपोर्ट आपको प्राप्त हो सके। तो ये चीज कभी-कभी तो है जबरन भी किया करता था आपके फ्रांसिस्को डी अल्बुकर्क। कई मायनों में ये देखा गया कि कई लड़कियों को जबरदस्ती जो है आपके ईसाइयत में कन्वर्ट करा के बाकायदा उनका विवाह जो है किसी पुर्तगाली व्यक्ति से करा दिया गया, ठीक है कि नहीं। कई और भी कारण हो सकते हैं, बहुत सारी बातें तो कहीं भी नहीं जा सकती हैं सामाजिक तौर पर। तो इस तरह से आप क्या देखेंगे कि पुर्तगाली अपना जो है जनाधार मजबूत करना चाहते हैं, भारत में वो स्थापित होना चाहते हैं, इसीलिए वो भारतीय सिपाहियों को अपनी सेना में शामिल करना शुरू कर चुके हैं, इसीलिए भारतीय स्त्रियों से विवाह करना शुरू कर देते हैं। अल्बुकर्क की जो तीन जीतें हैं वो सबसे महत्वपूर्ण जीतें क्या हैं कि आपके 1510 में इसने जो आपके गोवा छीना, वो इसकी सबसे महत्वपूर्ण जीत थी। 1511 में इसने जो है आपके मलक्का जलडमरू मध्य पे अधिकार कर लिया, वो इसकी सबसे बड़ी जीत थी। और 1515 में इसने जो फारस की खाड़ी में आपके जीता क्षेत्र, वो इसकी सबसे बड़ी जीत थी। तो चलो इस बात को हम समझा देते हैं मैप के थ्रू, ठीक है। ध्यान से देखो, मैं बता था ये आपको मान लेते हैं अफ्रीका, ठीक है। तो ये आपके लाल सागर का क्षेत्र है, तुरंत ये आपके फारस की खाड़ी आ जाती है, ठीक है। यहाँ आपको भारत दिखाई पड़ेगा और आगे जाते हुए जो है यहाँ पे आपको जो है मलक्का जलडमरू मध्य दिखाई पड़ेगा। कौन सा? मलक्का जलडमरू मध्य। तो देखिए आपके यहाँ पर तीन क्षेत्र इसने क्या किए, बहुत जो है बड़ी अचीवमेंट के तौर पे मैं मान सकता हूँ जीते हैं। 1510 में इसने आदिल शाह से क्या किया, गोवा छीन लिया। क्या छीन लिया? गोवा, ठीक। 1511 में आपके क्या दिखाई पड़ता है, 1511 में जो है आपके महोदय, मैं बार बार फैक्ट जो है थोड़ा सा रिकॉल कर लेता हूँ। 1511 में जो है आपके मलक्का जीत लेते हैं। 1511 में वो इस रास्ते पर जो है आपके जीत हासिल कर लेते हैं। और 1515 में, कब? 1515 में इनकी सबसे बड़ी अचीवमेंट ये थी कि ये जो हॉर्मुज की जलसंधि थी, यानी ये जो फारस की खाड़ी थी, इस क्या कहते हैं पूरे के पूरे क्षेत्र पे अधिकार कर लेते हैं। और मैंने आपको पिछली स्लाइड में बहुत पहले से बता रखा है कि देखिए भाई साहब, यही तो ट्रेड रूट हुआ करता था, है कि नहीं। तो इसने क्या किया कि बाकायदा वो जो व्यापारिक मार्ग था उस पर ही कब्जा स्थापित कर लिया। ये अल्बुकर्क की सबसे बड़ी, आपके ये कह सकता हूं कि उपलब्धियों में से एक था। समझ रहे? ये अल्बुकर्क की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक मैं इसको बता सकता हूं, क्योंकि अल्बुकर्क जो है आपके महोदय, अल्बुकर्क महोदय जो है प्लान करके आए थे कि पुर्तगालियों को हमें एकदम एलिट क्लास का पावर बना देना है, और ना केवल भारत में, आपके अरब के क्षेत्र में भी, मलक्का जलडमरू मध्य में भी, आपके यूरोप के व्यापार में भी और अरब के व्यापार में भी। तो अल्बुकर्क कई मायनों में ये सारी सारी चीजें करने में जो है सफल भी रहता। उसने विजयनगर के शासक से संबंध स्थापित किया और विजयनगर के शासक इस समय थे कृष्णदेव राय। कौन थे? कृष्णदेव राय। तो बाकायदा क्या करेगा, कृष्णदेव राय से संबंध स्थापित करेगा और उनको अरबी घोड़े वगैरह बेचेगा, और वो कृष्णदेव राय को अरबी घोड़े बेचकर भी कई जो है गुना मुनाफा जो है कमाना शुरू कर चुका था। गोवा जब इसने जीता तो गोवा में क्या किया, एक टकसाल की स्थापना भी कर देता है। और सबसे बड़ी बात, खास बात यह थी कि इसने भारत में जितना क्षेत्र इसके अधिकार में था वहां पर सती प्रथा का अंत किया। किसका? सती प्रथा का अंत किया। यानी भारत में सती प्रथा का अंत, या ये कह सकता हूं कि भारत में सती प्रथा का विरोध करने वाले सबसे पहली यूरोपीय शक्ति कौन थी? तो पुर्तगाल था। फ्रांसिस्को डी अल्बुकर्क ने या अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने क्या किया कि अपने जितने भी कंट्रोल क्षेत्र था उसमें सती प्रथा पर रोक लगा दी थी। इस बात को लेकर भारतीय काफी नाराज भी थे। अब एक काम इसने ऐसा किया जो कि भारतीयों को पसंद बिल्कुल नहीं आ रहा था, वो ये था कि तेजी से हिंदू मंदिरों और मस्जिदों को इसने तोड़वाना शुरू किया और वहां पर जो है बाकायदा चर्च बनवाने शुरू किए। बात समझ आ रही कि नहीं? तो ये क्या करेगा कि बाकायदा जो है आपके चर्च वर्च बचाना जो है बनाना बनवाना शुरू कर देगा। और इसने क्या किया कि बाकायदा फादर लुई नाम के एक आपके पादरी को भी कृष्णदेव राय के दरबार में भेजा था। समझ रहे हैं? एक आपके कौन थे? पादरी लुई, पोप लुई जो है वो आपके कहां पर दिखाई पड़ते हैं? वो आपके दिखाई पड़ते हैं किसके दरबार में? फ्रांसिस्को डी अल्बुकर्क के दरबार में। तो यहाँ पर तेजी से जो है अल्बुकर्क को लिखना शुरू कर देते हैं। खास बात क्या है, क्या बोला जाता है इसे? पुर्तगाली शक्ति का, किसका? इसे पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कहते हैं। इसे पुर्तगाली शक्ति का क्या बोला जाता है? वास्तविक संस्थापक। तीन बड़ी महत्वपूर्ण विजय इसको मिली है। पंद्रह सौ दस, पंद्रह सौ दस में इसने गोवा छीन लिया। किससे? आदिल शाह से। इसे क्या प्राप्त होता है? गोवा प्राप्त होता है। ठीक है। पंद्रह सौ ग्यारह में इसका कहां पर अधिकार हो जाता है? पंद्रह सौ ग्यारह में ये मलक्का पर अधिकार स्थापित कर लेता है। एक बड़ी विजय थी इसकी। पंद्रह सौ पंद्रह में क्या करता है ये? फारस की खाड़ी पर अधिकार कर लेता है, हॉर्मुज जल संधि पर अधिकार कर लेता है। तो ये इसकी महान उपलब्धियों में से एक बड़ी खास बात है। दूसरी चीज क्या देखेंगे आप?
इसने सेना में भारतीय सिपाही भर्ती की। दूसरा, भारतीय स्त्रियों से विवाह प्रेरित किया, भारतीय स्त्रियों से विवाह पर जोर दिया। ठीक है, और क्या देखेंगे, इसने अपने क्षेत्र में तो क्या दिखाई पड़ेगा, गोवा में इसने एक टकसाल स्थापित की। ठीक है, विजयनगर, बात विजयनगर अगर मैं करूंगा तो इसने क्या किया, कृष्णदेव राय को बकायदा कौन से अरबी घोड़े भेजे। और एक महान बात और भी है जो पूछी जा सकती है कि एक पादरी फ्रांस लुई को भेजा, और ये दरबार किसका है, कृष्णदेव राय का। ठीक है कि नहीं? तो ये पादरी आपके कौन थे, ये महोदय थे आपके लुई महोदय। कौन थे? ये लुई महोदय थे जिनको उन्होंने भेजा था। ठीक है, अब इसके अलावा अगर कुछ और फैक्ट आपको बताना पड़े तो आपके मैं आपको बताऊंगा कि गोवा में टकसाल स्थापित की। कहा? गोवा में टकसाल स्थापित की, सती प्रथा पर रोक लगाई। क्या दिखाई पड़ेगा? सती प्रथा पर रोक लगाई। और ध्यान से देखिएगा, मंदिरों मस्जिदों को इसने काफी ज्यादा इंटेंस मात्रा में तोड़ना शुरू किया था, तो इस वजह से अल्फांसो अल्बुकर्क जो है काफी पॉपुलर आपके दिखाई पड़ता है। अच्छा, अल्बुकर्क के बाद जो है आपके पुर्तगाली गवर्नरों में हम सीधा फिर अगला नाम जो है आपके नीनो डी कुन्हा का देखेंगे। किसका देखेंगे? नीनो डी कुन्हा को, क्योंकि इसके बाद पुर्तगाली लगातार अपना व्यापार व्यापार वगैरह बढ़ाते रहे धीरे धीरे। इसके बाद जो है ज्यादा कुछ खास हमें एक्शन देखने को मिलता नहीं है। तो नीनो डी कुन्हा को अगले पुर्तगाली व्यापारी के तौर पर देख लेंगे, क्योंकि इनके समय भी छोटे बहुत थोड़े बहुत काम हुए हैं। जैसे गोवा को इन्होंने क्या हुई है, पुर्तगाली राजधानी बना ली। ध्यान से देखिए यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगे Nuno da Cunha, Nuno da Cunha, ये अगले पुर्तगाली व्यापारी थे, पुर्तगाली गवर्नर थे। ठीक है, नीनो डी कुन्हा। कार्यकाल कब से कब तक है? इनका कार्यकाल पंद्रह से शुरू होता है और कार्यकाल इनका पंद्रह तक रहता है, यानी नौ साल तक ये आपके पुर्तगाल के गवर्नर के तौर पर दिखाई पड़ेंगे। नीनो डी कुन्हा के समय में कोई बहुत ज्यादा खास बात आप नहीं देखेंगे। नीनो डी कुन्हा के समय में जो खास बात आपकी हुई वो ये कि इन्होंने गोवा को राजधानी बना दिया। पहली बात क्या है कि गोवा को राजधानी बना दिया। दूसरा ये है कि पंद्रह में इन्होंने बसीन और हुगली में फैक्ट्री स्थापित कर ली। ये दो खास बातें थी। हुगली आपके पूर्वी तट में बंगाल की खाड़ी में स्थित है, जबकि बसीन आपके मुंबई के पास, ये आपके जो है अरब सागर में स्थित है। ठीक है, तो पुर्तगाली क्या करेंगे, अपना बाकायदा हुगली तक विस्तार करेंगे। ठीक है कि नहीं? अकबर भी इनसे बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था इनकी। आपके समझिए कि अकबर जब इनको देखेगा, हालांकि अभी तो समय अकबर का आया नहीं है पंद्रह सौ अड़तीस में, लेकिन जब बाद के समय में आप देखेंगे तो आप क्या देखेंगे कि अकबर ने इनकी जो नेवल पावर है उसको बहुत ज्यादा स्ट्रांग माना है। ये चीज वो अकबर भी मान रहा है। ठीक है कि नहीं? तो यहां पर आप क्या देखेंगे कि बाकायदा सबसे पहले आप क्या देखिए, इन्होंने क्या किया, गोवा को क्या बना दिया, राजधानी बना दिया। गोवा क्या किया, राजधानी बना दिया। पंद्रह सौ चौंतीस में इनको एक बड़ी उपलब्धि क्या लगती है, आपके बसीन और हुगली पर इनको अधिकार प्राप्त हो जाता है। ठीक है, तो ये खास बात आपको लगती है। स्क्रीन अगर स्मार्ट बोर्ड की आप बहुत देर तक देखते रहते हैं तो क्या होता है कि थोड़ी सी समस्या हो जाती है, आंखें बड़ी सी एकदम चौंधियाने से लगती हैं। तो मेरी आंखें भी एकदम से लगातार जो है चौंधिया रही हैं। अब इसके बाद 1535 में इनके हाथ में एक बड़ा अचीवमेंट आता है जब ये दीव पर अधिकार कर लेते हैं। कहां पर? दीव पर। दीव यानी वही दमन दीव आपके जो गुजरात के आपके दक्षिण में दिखाई पड़ता है सागरी क्षेत्र में। ठीक है, इसके बाद आपके ये समझिए कि जोआ डी कैस्ट्रो करके आपके पुर्तगाली आता है, और जोआ डी कैस्ट्रो के समय क्या होता है, आपके बंबई जो है वो गोवा के बंबई भी पुर्तगालियों के कंट्रोल में आ जाता है। तो सवाल बन सकता है कि किस पुर्तगाली गवर्नर के समय बंबई भी पुर्तगालियों के कंट्रोल में आ जाता है, तो वो आपके कौन थे? वो आपके थे जोआ डी कैस्ट्रो पंद्रह सौ उनतालीस से पंद्रह सौ बयालीस के बीच में, यानी एग्जैक्टली आपके नीनो डी कुन्हा के बाद वाले। इसके बाद अगले अगर हम देखते हैं तो अगला ये है कि आपके अल्फांसो मार्टिन डिसूजा है कि नहीं, अल्फांसो मार्टिन डिसूजा के समय आपके पुर्तगालियों के एक बहुत प्रसिद्ध जो है आपके आते हैं पादरी आते हैं जिनका नाम था सेंट जेवियर। और वो क्या करते हैं कि पुर्तगाल के यही कह सकता हूँ कि ईसाइयत का प्रचार भारत में बहुत तीव्रता से करते हैं गोवा के क्षेत्र में, जहां जहां भी पुर्तगाली बसे हुए थे। ठीक है, लोगों को तेजी से कन्वर्ट करा रहे थे कि भाई आप क्रिश्चियनिटी ज्वाइन कर लो, फायदा रहेगा आपका, जिस भी तरह का वो फायदा बताते हैं उस तरह का। और आ, एक इनके संत थे सेंट जेवियर, है ना, मैंने बताया सेंट जेवियर जो है वो आते हैं, वो काफी ज्यादा जो है इस आपके धर्म को प्रोपोगेट करते हैं और यहीं पर फिर गोवा में आपके पहले चर्च की स्थापना भी की जाती है। ठीक है कि नहीं? तो यहाँ पर आपके जो है देख लिख लेते हैं दोनों के बारे में। जोवा डी कैस्ट्रो लिख लेते हैं, कौन है अगले? अगले हैं जोवा डी कैस्ट्रो, पंद्रह सौ उनतालीस से बयालीस के बीच इनका कार्यकाल रहा है, पंद्रह सौ उनतालीस से बयालीस के बीच का कार्यकाल रहा है। और उसमें खास बात क्या रही है? खास बात रही है कि आपके बंबई ये पुर्तगालियों के नियंत्रण में आ जाती है। ठीक है, इसके बाद जो है आपको दिखाई पड़ेगा, वो दिखाई पड़ेंगे अल्फांसो मार्टिन डिसूजा। कौन दिखाई पड़ेंगे? अल्फांसो मार्टिन डिसूजा। जैसे एक अभिनेत्री है ना एलियाना डिसूजा, हम्म शायद एलियाना डिसूजा ही है। तो एलियाना डिसूजा या इस प्रकार के आपके जो कैरेक्टर्स आपको गोवा के क्षेत्र में क्रिश्चियंस दिखाई पड़ते हैं, आप ये मान लीजिए कि वो सब के सब अल्बुकर्क के टाइप के क्रिश्चियंस हैं, उस समय के क्रिश्चियंस हैं जब भारतीयों को लगातार तेजी से धर्मांतरण करा के क्रिश्चियनिटी एथनिसिटी में लाया जा रहा था। ठीक है नहीं? तो डिसूजा से मुझे ये बात याद आ गई। अब डिसूजा साहब के समय क्या बात, खास बात कोई थी? डिसूजा जी का जो कार्यकाल आपके पंद्रह सौ बयालीस से पैंतालीस दिखाई पड़ेगा। ठीक है, और पंद्रह सौ बयालीस से पैंतालीस के बीच में जो इनके कार्यकाल में खास बात हुई है वो दो बातें हैं। ठीक है, पादरी सेंट जेवियर भारत आया, और दूसरी खास बात आपको क्या दिखाई पड़ेगी कि गोवा में चर्च की स्थापना हुई।
गोवा में क्या हुआ, एक चर्च की स्थापना आपको दिखाई पड़ती है, ठीक है कि नहीं। तो ये आपके पुर्तगाली सारे के सारे गवर्नर आपको दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे कि पुर्तगालियों के बाद डच, डच के बाद इंग्लैंड, इंग्लैंड के बाद फ्रांस आते हैं, तो यानी पुर्तगाली पावर सत्ता से जाती भी है, है कि नहीं। और पुर्तगाली सत्ता जो है आपके एक दिन में नहीं जाएगी। तो यहाँ पर अगली क्लास में हम अगली स्लाइड में क्या देखेंगे, पुर्तगालियों का पतन कैसे हुआ। तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे क्या करेंगे, अपनी सारी की सारी जो है आपके लड़ाइयां जो हैं हारते चले जाएंगे। और जब ये सारी सारी लड़ाइयां हारते चले जाएंगे तो आप क्या देखेंगे कि धीरे धीरे इनका यहीं पर पतन होना शुरू हो जाता है, ठीक है कि नहीं। जैसे 1611 में सबसे जो पॉपुलर बैटल इनकी हुई थी वो होता बैटल ऑफ स्वाली। क्या हुआ था 1611 में आपके किससे, अंग्रेज वर्सेस पुर्तगाल था ये, ठीक है। और इसे बोला जाता है स्वाली का युद्ध। क्या बोला जाता है, स्वाली का युद्ध। और इसका रिजल्ट क्या रहता है, अंग्रेज जो है आपके थॉमस बेस्ट के नेतृत्व में जीत जाते हैं, नेतृत्व में जीते। ये बहुत डिसाइसिव बैटल थी जहां पर पहली बार अंग्रेज और पुर्तगाल एक दूसरे से व्यापारिक कंट्रोल के लिए दोनों की दोनों सेनाएं, दोनों की व्यापारिक सेनाएं एक दूसरे के आमने सामने आपको दिखाई पड़ रही हैं। सोलह सौ अट्ठाईस में, 1628 में अंग्रेज क्या करते हैं, हार्मुज पे कब्जा प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। क्या देखेंगे, अंग्रेजों का हार्मुज पर अधिकार हो जाता है, तो हार्मुज इनके हाथ से निकल जाता है। ये वही हार्मुज है जिसको 1515 में अल्बुकर्क जीत रहा है, ठीक है। अंग्रेजों का हार्मुज पर कब्जा, इसमें बाकायदा अंग्रेजों की मदद करते हैं अरब, ठीक है। 1632 में हुगली से इन्हें क्या करता है, शाहजहां भगा देता है, ठीक है। शाहजहां ने हुगली से भगा दिया। शाहजहां ने क्या किया, हुगली से भगाया। इसके बाद बड़ा महत्वपूर्ण युद्ध होता है इनके और मराठों के बीच में, यानी बाजीराव और आपके पुर्तगालियों के बीच में, जिसमें सालसेट और बसीन चला जाता है। तो 1638 पेशवा बाजीराव फर्स्ट ने, एक सेकंड माफ करिए, उस समय बाजीराव थे भी नहीं, रुकिए, इस समय आपके शिवाजी के समय का था 1638। तो इस समय को क्या दिखाई पड़ेगा कि मराठों ने क्या किया, इनसे सालसेट और बसीन छीन लिया, ठीक। ठीक है, सालसेट और बसीन ये किसने छीना? मराठों ने छीना, ठीक है। नहीं तो ये काफी डिसाइसिव बात हो जाती है कि अरब सागर पे इनका कंट्रोल जो है आप धीरे धीरे देख रहे हो कि हॉर्मुज इनके हाथ से चला जा रहा है, ठीक है। पूर्वी तट पे जो आपके हुगली थी वहां पर भी जो है इनका कंट्रोल कमजोर दिखाई दे रहा है। इसके बाद आप क्या देखोगे कि बाकायदा 1661 में जो है डचों ने पांडिचेरी वाले क्षेत्र पे कब्जा कर लिया, है कि नहीं। डचों ने क्या किया, 1661 में पांडिचेरी वाले क्षेत्र में काम कर लिया, डचों का पांडिचेरी पर कब्जा। 1668 में इन्होंने क्या किया, अंग्रेजों से थोड़ा सा समझौता करने का प्रयास किया और 1668 में आपके क्या दिखाई पड़ेगा कि जो बंबई है वो पुर्तगाली अंग्रेजों को दे देते हैं। ये एक विवाह संबंध के तौर पे हो रहा है। ये विवाह संबंध किसके किसके बीच में हो रहा है? बड़ी मजेदार कहानी थी कि 1668 में आपके अंग्रेज जो आपके आ, किंग हैं, और अंग्रेज किंग कौन है? अंग्रेज किंग है आपके चार्ल्स सेकंड। कौन है? Charles second. इनका पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन ब्रेगेंजा से शादी होती है और जब इंग्लैंड की राजकुमारी कैथरीन इंग्लैंड के चार्ल्स सेकंड की शादी आपके यूरोप के पुर्तगाल के कैथरीन ब्रेगेंजा से होता है तो फिर दहेज में दिया जाता है बंबई किसको? अंग्रेजों को, ठीक है। तो यहां पर आप क्या देखेंगे, ध्यान से देखिए, 1668 में चार्ल्स सेकंड जो कि विवाह जो कि कहाँ के, इंग्लैंड के हैं, उनकी शादी किससे होती है? उनकी शादी होती है आपके कैथरीन ब्रेगेंजा से, कैथरीन ब्रेगेंजा से, ठीक है। और ये कहाँ की हैं आपके? ये आपके उसी पुर्तगाल की राजकुमारी है। तो फिर दहेज स्वरूप में क्या दिया जाता है? बंबई जो है अंग्रेजों को सौंपा गया।
तो ये भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो बड़ा महत्वपूर्ण बन जाता है। बड़ा महत्वपूर्ण तो नहीं बनता है, but exam point of view से आप क्या देखेंगे कि यहाँ पर ये बात पूछी जाए, ठीक है कि नहीं। तो देखिए एक बात मैं आपको बता दूं, यूरोपियन पावर्स का जो आगमन है, ये चैप्टर बहुत ज्यादा फैक्चुअल है। बात समझ आ रही कि नहीं कि यूरोपियन पावर्स का जो आगमन है, इसमें आप चाहे मैं पुर्तगीज की बात करूं, चाहे डचेस की बात करूं, चाहे आपके इंग्लैंड इंग्लिश की बात करूं या फ्रांसीसियों की बात करूं, तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई पड़ेगा कि ये चैप्टर बहुत ज्यादा फैक्चुअल हो जाता है। और जब चैप्टर बहुत ज्यादा फैक्चुअल हो जाता है तो उसमें खड़े होकर बताने कोई मतलब नहीं बनता, अनटिल अनलेस मैं अगर लिखाऊंगा नहीं तो बात बनेगी नहीं, है कि नहीं। तो यहाँ पर आप क्या देखेंगे कि यहाँ पर धीरे धीरे पुर्तगाली आपके गिरते हुए दिखाई पड़ रहे हैं और फिर फाइनली क्या होता है, पुर्तगाली जो है आपस में भारत से बाहर निकल ही जाते हैं, ठीक है कि नहीं। यहाँ पर आपके पुर्तगालियों का पराजय कैसे हुआ वो इंपॉर्टेंट नहीं है। बाद में आप जानते हो कि उन्नीस सौ इकसठ में जो है ये जब फाइनली गोवा से बाहर निकाले जाते हैं तब ये बाहर जाते हैं। तो पुर्तगाली एक व्यापारिक कंपनी के तौर पर बाकायदा थोड़ा बहुत भारत के छोटे छोटे क्षेत्रों पर अधिकार किए रहे। जैसे आपको मालूम है कि जो गोवा है या दमन एंड दीव है, तो गोवा और दमन दीव पर पुर्तगालियों का बड़ा विशेष प्रभाव पड़ता है। आप देखते हैं गोवा के चर्च, कभी न कभी तो मौका मिलेगा ही दोस्तों के साथ जाने का। गोवा का प्लान अक्सर ऐसा होता है कि मान लेते हैं चार छह दोस्त हैं तो उनमें से एक या दो ऐसे होते ही हैं जो बड़े दुष्ट होते हैं और हर बार प्लान या ट्रिप कैंसिल कर देते हैं, जिसकी वजह से बाकी चार को भी असर पड़ता है, है कि नहीं। तो उस गोवा में जब कभी जाओगे तो आप क्या देखोगे कि गॉथिक स्टाइल की बिल्डिंग्स हैं, है कि नहीं, जो यूरोपियन स्टाइल की बिल्डिंग आपको दिखाई पड़ती हैं। तो बहुत सारा इम्पैक्ट आपके, मैं मान सकता हूँ कि पुर्तगालियों का भारत पर दिखाई पड़ता है, ठीक है कि नहीं। पुर्तगालियों का भारत में क्या-क्या प्रभाव था, क्या-क्या महत्व था, अगर हम उसकी बात करते हैं तो बहुत सारी चीजें जो है हमें पुर्तगाली ताकतों से या पुर्तगालियों से भारत में आती दिखाई पड़ती हैं। जैसे सिंपल सी बात है कि महत्व में कई बातें महत्वपूर्ण भी हैं तो उसको लिखना भी पड़ेगा कि भारत पर पुर्तगाली प्रभाव क्या था। भारत पर पुर्तगाली प्रभाव अगर वो पूछा जाए तो क्या था, तो यहां पर कई सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन जाते हैं जो कि लगते नहीं उतने इंपॉर्टेंट, बट पूछा जाएगा। जैसे क्या, भारत का व्यापार जापान के साथ शुरू हुआ, ये सबसे पहले शुरुआत पुर्तगालियों ने की। भारत का व्यापार किसके साथ शुरू किया? जापान से शुरू किया, ठीक है। ये बड़ी मार्वलस बात थी कि भारत का व्यापार इसके पहले कभी जापान से नहीं होता था, वो भारत में कौन शुरू करते हैं? पुर्तगाली लोग ही शुरू करते हैं। इसके अलावा आप क्या देखेंगे कि प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना होती है। किसकी? प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना आपके पंद्रह सौ छप्पन में आती दिखाई पड़ेगी।
प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना। तो ये बड़ी मार्वलस बात है जो पुर्तगाली लेकर आए थे। इसके अलावा जब आप देखेंगे तो बहुत सारी फसलें आपको यहाँ पर जो है पुर्तगाली लाते दिखाई पड़ेंगी। जैसे आज आपके खाने में सब्जियों में जो सबसे बेसिक चीज है वो क्या है? आलू। ये पुर्तगाली भारत लेकर आए। और सिर्फ आलू नहीं, पपीता हो गया, संतरा हो गया। चूंकि आपके ये भूमध्य सागर और अटलांटिक दोनों ही तटों पर स्थित, पुर्तगाल जो था आपके अटलांटिक के तट पर था, बट एथनिसिटी और व्यापार में क्या होता है कि आपके भूमध्य सागर के फल और खाने पीने की चीजें भी जो है आपके क्या दिखाई पड़ेंगी, भारत तेजी से दिखाई पड़ेंगी। और आप ये समझिए कि भारत में अगर मैं जितनी चीजें आपको बताऊंगा, अगर ये पुर्तगाली लेकर आए हैं तो मैं सोचकर हैरान होता हूं कि फिर हम खाते क्या थे। जैसे पुर्तगाली भारत क्या क्या लेकर आए, पुर्तगाली भारत लेकर आएंगे पपीता, पुर्तगाली भारत लेकर आ रहे हैं आलू, पुर्तगाली भारत में लेकर आ रहे हैं शकरकंद, पुर्तगाली भारत में लेकर आ रहे हैं संतरा, पुर्तगाली भारत में लेके आ रहे हैं तंबाकू, पुर्तगाली भारत में लेके आ रहे हैं लीची, पुर्तगाली भारत में लेके आ रहे हैं बादाम, काजू, अनानास, अमरूद और लाल मिर्च। ये सारी की सारी चीजें जो है आपके क्या पड़ेंगे, ये सारी सारी चीजें जो है पुर्तगाली ही भारत में लेकर आ रहे हैं। ठीक है, तो बहुत सारे खाने और पीने का जो है वैरायटी जो है पुर्तगाली कल्चर के साथ भारत में आपको आता दिखाई पड़ेगा। भारत में क्या होता है कि पहले जब प्लांटेशन किया जाता था तो प्लांटेशन के दौरान क्या हुआ करता था कि बकायदा हम बीज डाला करते थे, ठीक है नहीं, हम बीज डाल दिया करते थे और पौधा निकल आता था। पुर्तगालियों ने एक नई विधि हमें पौधा उगाने की सिखाई और वो होती है कलम विधि। जैसे आपको गुलाब का फूल अगर लगाना पड़ता है तो आप क्या करते हैं, गुलाब के बीज इकट्ठा करते थे और फिर उनको डाला करते थे जमीन में, तब गुलाब का पौधा निकल के आता था। बट पुर्तगालियों ने क्या सिखाया कि आप गुलाब का या किसी भी आ, पेड़ के आप क्या कहते हैं टहनी को आप ऐसे काटिए, साइड से काटिए, उसमें खाद पानी लगा के लगा दीजिए, जमीन में गाड़ दीजिए, तो क्या होगा, उससे भी एक पेड़ तैयार होता आपको दिखाई पड़ेगा। तो कलम विधि से जो है आपके आ, पौधा लगाने की जो ये विधि है, ये सबसे पहले हमें भारत में किसने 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 बताई? पुर्तगाली ने बताई। आम तो खाते ही हो गए, बहुत पसंद है आपको आम। तो भारत में आपके आमों की तीन वैरायटी भी ये पुर्तगाली लेकर आ रहे हैं। और our lady, Juani Pereira, our lady और जुआनी परेरा, ये आम की दो बड़ी महत्वपूर्ण किस्में थी जो पुर्तगाली लेकर आए। और इसके बाद आम की जो सबसे ज्यादा चर्चित वैरायटी है वो है अल्फांसो, वो भी पुर्तगाली लेकर आ रहे हैं। ठीक है, तो पुर्तगालियों का जो है आपके भारत पर जो है प्रभाव काफी ज्यादा गहरा दिखाई पड़ेगा। ठीक है कि नहीं? चलिए आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। अगली क्लास में हम संघर्ष पढ़ेंगे डचों का, अंग्रेजों का और किसका, फ्रांसीसियों का। ठीक है कि नहीं? जय हिंद क्लास।